कि चलिए शुरू करते हैं इंडिन आर्टिस्ट चैनल में इस मेरी नई वीडियो में आम देखेंगे कि किस थारा डिफ्रेंट डिफ्रेंट टूल्स का यूज करते हैं पोट्रेट स्केचिंग में फर्स्टली स्टार्ट करेंगे पैंसल से लिकिन डिफ्रेंट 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 पैंसल का यूज करते हैं पोट्रेट स्केचिंग में आपको स्क्रीन पर शो हरी होगी डिफ्रेंट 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 पैंसल्स 4H, 3H, 2H, HB, 2B, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 9B, 10B मैं मेरी sketching में पोटर्ट sketching में इन सभी pencil का यूज करता हूँ different area के लिए different pencils ये आपको शो ही होगी scale कोई सी भी scale का यूज का सकते हैं वैसे तो scale का यूज के जाता है grid के लिए यूज किया जाता है जिससे fast and realistic बना सकते है and then हम आपको इस शोहर का skin पर eraser का मैंने इस eraser को corner से एक pencil की तरह shape दिया हुआ है आप इसे एक neck eraser की तरह भी use कर सकते हैं आप इसे corner से cut करके neck eraser की तरह यूज कर सकते हैं इसका यदि आप neck eraser नहीं खरीच सकते हैं तो आप इसे भी neck eraser की तरह भी use कर सकते हैं इसे मैंने hair में यूज किया है lips में यूज किया है and eyebrows में यूज किया है और then white pen पर आते हैं white pen भी आप यूज कर सकते हैं या फिर white pen यूज किया है white pen भी बहुत useful रहता है small small area में white pen का यूज करके आप इसे sketchful or realistic बना सकते हैं then बात करते हैं black pen के आप यदि इस वो समझने चाहते था आप अपने मेरी previous video में देख सकते ही कि कैसे मैंने यह white black empty pen को कैसे यूज किया then tissue paper का यूज किया जाता है sketching में जिससे हम हमारे sketch को और smooth बना सकते हैं अब इसे स्क्रीन पर देखके step by step learn करके follow करके apply कर सकते हैं sketching में and then ear words ear words का important role रहता है sketching में बहुत useful रहती है हमारी sketching में lips में यूज के आता है hair में यूज के आता है बहुत से different areas में यूज के आता है and white cloth का भी बहुत use के आता है इसको tissue paper की तरह भी use कर सकते हैं पर मैं recommend करूँ आप tissue paper यूज कर सकते हैं white cloth के जरी है white cloth को भी use कर सकते हैं fold करें hand भी fold करें इसे tissue paper की तरह भी इससे भी blending कर सकते हैं and then आप पो यह दिख रहेंगे में आप पर छोटे छोटे पीस करके eraser के अपने sketching में भी use कर सकते हैं small small areas में तो मिलते हैं मेरी next video में यदि video अपने हैं